नमस्कार मित्रों, mere channel manijeevan the hope में आपका बहुत बहुत swagat hai। आज मैं अपने इस video में अनार फल के सेवन से हमें किन किन बीमारियों से लड़ने में सहायता मिलती है इसके बारे में बताने जा रही हूँ। एक पुरानी कहावत है, Ek Anaar Sau बीमार, लेकिन अनार फल के औषधीय गुणों के कारण हम ये कह सकते हैं, एक अनार बनाए सौ काम। अनार दुनिया भर में खाए जाने वाले सबसे पुराने फलों में से एक है और आज विश्व भर में इसकी डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। शोधकर्तागण मानते हैं कि अनार का फल 300 साल पुराना फल है। यहूदी धर्म में अनार को जनन क्षमता का सूचक माना जाता है। हमारे देश भारत में अनार का फल अपने स्वास्थ्य संबंधी औषधीय गुणों के कारण लोकप्रिय है। दुनिया के गर्म प्रदेशों में यह फल पाया जाता है। रोम देश के निवासी अनार को ज़्यादा बीज वाला सेब या एप्पल कहते हैं। भारत में अनार के पेड़ अधिकतर महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और गुजरात में पाए जाते हैं। अनार का पेड़ दिखने में सुंदर और छोटे आकार के होते हैं। इसके पेड़ की लंबाई पाँच से दस मीटर तक होती है। इसके पेड़ में फल आने से पहले लाल रंग का बड़ा फूल खिलता है। इसके फल, फूल, पत्ते, बीज में विभिन्न बायोएक्टिव कंपाउंड पाए जाते हैं। इसी कारण हमें अनार फल खाने से प्रचुर मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, विटामिन और खनिज मिलता है। एक अनार 250 से 300 ग्राम भार का होता है और 100 ग्राम अनार खाने पर हमारे शरीर को पैंसठ किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। अनार पेड़ की लकड़ी बहुत मजबूत होती है, इसी कारण इसका प्रयोग छड़ी बनाने के लिए किया जाता है। अनार की डाली से बनी हुई कलम का यूज पूजा उपासना के लिए किया जाता है। वैसे अनार को इंग्लिश में pomegranate नाम से जाना जाता है, जबकि अनार का वानस्पतिक नाम प्यूनिका ग्रेनेटम है। अगर हम बात करें इसके औषधि गुणों की, तो इनके औषधि गुणों के कारण ही कई आयुर्वेदिक दवाएं बनाए जाते हैं। इनके बीजों से निकलने वाले तेल का प्रयोग औद्योगिक क्षेत्र में किया जाता है।
अनार के सेवन से रक्त संचार वाली बीमारियों से लड़ने में सहायता मिलती है। यह उच्च रक्तचाप को घटाता है, हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या से निजात दिलाता है, सूजन और जलन में राहत पहुंचाता है, जोड़ों के दर्द में यह उपयोगी है, गठिया और वात रोग की संभावना को घटाता है। अनार के सेवन से शरीर में ऑक्सीजन का स्तर बढ़ता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर अनार के रोज़ाना सेवन से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं तथा चेहरे में निखार आता है। इससे हड्डी मजबूत होता है। वज़न कम करने में अनार जो है बहुत उपयोगी है। छोटे बच्चों के दस्त और पेचिश को रोकने में फ़ायदेमंद है। पेट के कीड़ों को ख़त्म करता है। साथ ही साथ यह गंजापन दूर करने में भी सहायक है। यह विभिन्न प्रकार के कैंसर जैसे त्वचा कैंसर, स्तन कैंसर को घटाता है और पेट में अल्सर की संभावना को घटाने की दृष्टि से भी उपयोगी है। अनार का रस वृद्धावस्था में होने वाली अल्जाइमर रोग की संभावना को भी घटाता है। यदि आपको यह मेरे द्वारा दिया गया यह जानकारी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और mere channel को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।